इसके बाद राइटर कहता है I had heard about this habit before I went to England. मैं मुझे मैंने इंग्लैंड में जाने से पहले भी इंग्लिश पीपल की, अंग्रेज़ों की इस हैबिट के बारे में सुन रखा था। कौन सी हैबिट के बारे में? साइलेंट रहने की हैबिट के बारे में। But to meet the silence at first hand, लेकिन बिल्कुल पास से इस साइलेंस को देखना, मतलब जब वो इंग्लैंड गया तो उसने फेस टू फेस देखा कि लोग किस तरह से चुप रहते हैं। It was a wholly novel experience. Face to face देखना कि लोग पूरी तरह से चुप थे वहाँ पर, ये एक बिल्कुल नया एक्सपीरियंस था। To me it seem that not even their forms and agoras could be associated with characteristic sounds. ये देखकर मुझे ऐसे लगा कि क्या इनके जो फॉरम्स, फॉरम्स यानी कॉन्फ्रेंसेस, और इनके जो एग्राज यानी कि जो आ, हम कहेंगे कोर्ट्स हैं, क्या वो भी इसी तरह से साइलेंट रहते हैं। Life in London even in the most crowded street seem like a film of pre talkie days. Pre talkie days मतलब वो समय जब भाषा विकसित नहीं हुई थी, लोग बोलना नहीं जानते थे, बात करना नहीं जानते थे। तो लंदन की लाइफ, राइटर कहता है, ऐसी प्रतीत होती है भीड़ भाड़ वाली गलियों में भी इतनी साइलेंस है कि जैसे एक आदि मानव के युग की जब लोगों को बोलना बात करना नहीं आता था उस टाइम की एक मूक फिल्म देख रहे हों। I had an uncanny sensation when I saw unending streams of people going along Oxford Street and heard no sound. Unending stream यानी कि ना ख़त्म होने वाली झरने की तरह से। और जब मैंने ऑक्सफोर्ड गली से लोगों को जाते देखा, बहुत सारे लोगों को जाते देखा और कोई आवाज़ नहीं सुनी, तो मुझे एक अजीब सी सेंसेशन हुई, अजीब सी अनुभूति हुई। अनकैनी यानी अजीब। As they moved into the underground stations they look like long lines of ants going into their holes. और जब ये लोग अंडरग्राउंड स्टेशंस में जा रहे थे, अंडरग्राउंड स्टेशंस यानी सुरंग से होकर जो उनका रास्ता था वहाँ जा रहे थे, तो ऐसे लग रहा था जैसे चींटियों की एक लंबी लाइन है और अपने अपने बिलों में जा रही है। Because there was no sound, वहाँ पर कोई आवाज़ नहीं थी, इसी वजह से क्या लग रहा था कि जैसे चींटियाँ जाती जा रही हैं। When after living in the bazaars of India for years I saw a sight like that, it was only natural that I should paraphrase Pascal and cry out. Writer कहता है कि जब मैंने बहुत सारे साल इंडिया में के बाज़ारों में देखे हैं, इंडिया के बाज़ार कैसे हैं जहाँ बहुत भीड़ भाड़ है और बहुत सारा शोर भी है, तो इन इतने सारे साल मैंने इंडिया के बाज़ारों में गुजारे, उसके बाद जब मैंने इस तरह का एक दृश्य देखा कि लोगों की भीड़ तो है बट आवाज़ नहीं है, इट वाज़ ओनली नेचुरल, तो ये बिल्कुल स्वाभाविक था कि मुझे पास्कल की याद आई और मैंने उसकी एक लाइन बोली। पास्कल एक राइटर का नाम है।
और क्या लाइन थी ये? The eternal silence of these infinite crowds frightens me. Frightens यानी डराना, कि इस इनफाइनाइट यानी कि असीम, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा भीड़ है यहाँ पर, और इन बहुत सारे लोगों की जो ये एटर्नल यानी कि शाश्वत, कभी ना ख़त्म होने वाली साइलेंस है, ये मुझे डराती है। I met same silence when from the street I went into the pubs और रेस्टोरेंट। अब राइट राइटर कहता है ना सिर्फ गलियों में, बाज़ारों में ये साइलेंस थी, बल्कि मुझे यही साइलेंस देखने को मिली जब मैं गलियों से होकर पब्स में और रेस्टोरेंट्स में गया, वहाँ पर भी यही साइलेंस थी। Both can be crowded at lunch time. Restaurants में और पब्स में हर जगह पर लंच टाइम पर काफ़ी भीड़ थी। But I heard no conversation, लेकिन कोई बातचीत नहीं थी। In India on the contrary such places would be buzzing और इवन बूमिंग विद टॉक। लेकिन इंडिया में क्या होता है कि ऐसी जगह जैसे कि पब है या फिर रेस्टोरेंट्स है, ऐसे जगह पर जो वातावरण है वो एक तरह से लोगों की बातों से गूंज रहा होता है। Speaking of the club though regarded as centre of the social life, और यहाँ अगर क्लब्स की बात की जाए तो इसका मतलब है सोशल लाइफ का centre. They are perhaps the most silent places of all, लेकिन ये शायद सबसे साइलेंट प्लेस था। One evening when dining at a club, एक इवनिंग जब मैं इंग्लैंड में क्लब में डिनर कर रहा था, I tried in my innocence to open a conversation across the table, तो मैंने एक बातचीत की शुरुआत करने की कोशिश की। And I admired the skill with which the intrusion was fended off without the slightest suggestion of discourtesy. And I admired the skill, फिर मैंने उस स्किल की तारीफ़ की विद विच, जिसकी हेल्प से the intrusion was fended off, कि ये जो दखल अंदाजी थी इसको नकार दिया गया बिना किसी सजेशन के और discourse.
Englishmen have heard so much about their habit of silence from foreigners. लेकिन ये जो इंग्लिश पीपल थे इन्होंने भी अपनी चुप रहने की आदत के बारे में फॉरेनर से काफ़ी सुन रखा था। इतना सुन रखा था कि they will see nothing new in my experience. उन्हें मेरे अनुभव को देखकर कुछ अजीब नहीं लगा। They have heard the comment mostly from Frenchmen and other Europeans. और ये जो साइलेंट रहने के ऊपर टिप्पणियाँ थी या कमेंट्स थी, इन्हें ये कमेंट्स अधिकतर फ्रेंच लोगों से या यूरोपियन से मिलती थी। And so can have no conception of the contrast they present to our way in India. And so can have no conception of the contrast. इस तरह से ये हमारे इंडिया में जो रहने का तरीका था लोगों का, यानी बोलने का जो मेथड था एक, उससे अपने आप में कोई कॉन्ट्रास्ट नहीं दिखाते थे। Which I wish to bring home, जो कि मैं वहाँ लाना चाहता था, मतलब राइटर चाहता था कि उन वो साइलेंट ना रहें और बोलें। And as And as it happens I am particularly qualified to do so. और जैसा कि आम तौर पर मैं ये करने में एबल भी था, मतलब वो लोगों से बातचीत करने में काफ़ी स्किल्ड था। Because never having had a car, क्योंकि मेरे पास, मैं कभी भी कार से सफ़र नहीं करता था। I have always travelled by bus और ट्रेन, मैं अधिकतर बसेस से या ट्रेन से सफ़र करता था। Than which there are no better places to observe the public behaviour of a nation, क्योंकि अगर आपको किसी राष्ट्र के लोगों का बिहेवियर देखना है तो उसके Public Transport में आपको यात्रा करनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आपको लोगों के बोलचाल का और रहने का ढंग दिखाई देता है। The transport system of Delhi which is owned by the government, हमारे यहाँ Delhi का जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है जो कि यहाँ के गवर्नमेंट के द्वारा, अ, चलाया जाता है। And in which I have gone about for more than fifteen years, और राइटर कहता है इन्हीं पब्लिक बसेस में Delhi की मैं पिछले पंद्रह सालों से सफ़र करता था। Is very illuminating in this respect, ये इस रिस्पेक्ट में, इस विषय में काफ़ी लुभावनी थी, मतलब यहाँ के लोग बहुत बोलचाल करते थे, बातचीत करते थे। In the buses of Delhi all of us make sense of one another, और Delhi की इन बसेस में हम सब एक दूसरे की बॉडी का सपोर्ट लेने में भी काफ़ी कंफर्टेबल फील करते थे।
India.
People have very great difficulty in keeping steady in moving vehicles. उत्तर भारत में लोगों को मूविंग व्हीकल्स में, मतलब चलती हुई गाड़ियों में अपने आप को स्टेडी यानी कि स्थिर रखने में बड़ी डिफ़िकल्टी फील होती है। And therefore they lean against one another, और इसीलिए वो एक दूसरे के ऊपर झुक जाते हैं। लीन अगेंस्ट मतलब झुक जाना। To put their arms around a fellow passenger, और क्या करते हैं, अब कई कई लोग तो अपनी बाजू दूसरे यात्री के कंधे पर रख देते हैं। Nobody is so ill natured as to mind being used as a cushion. Cushion यानी तकिया या गद्दा। और कोई भी यहाँ पर इतना बुरे नेचर का नहीं है कि अपने आप को एक गद्दे की तरह यूज़ होते हुए माइंड करे। And if anyone with a wholly alien notion of private ownership in respect of his body objects, और अगर कोई अपनी बॉडी को इस तरह से यूज़ होने में ऑब्जेक्शन करता है तो he is ask, ask in offended tones, तो उससे प्राय बहुत ही ऑफेंडेड टोन में पूछा जाता है, what harm is there in it, क्या प्रॉब्लम है तुम्हें, you are not a women, तुम कोई औरत तो हो नहीं कि तुम्हारे ऊपर हाथ नहीं रख सकते। मतलब इस तरह का जो बिहेवियर है वो Public Transport में किया जाता था, राइटर बताता है, अ, इंडिया में। Again if anyone wants to know the time he has not got a watch, और अगर कोई टाइम जानना चाहता है जिसने कि खुद वॉच नहीं पहन रखी है, he simply takes up the left hand of another passenger, तो वो सिंपली क्या करता है, टाइम पूछता नहीं है बल्कि दूसरे यात्री का हाथ पकड़ता है और उसको मोड़ कर देख लेता है उसकी
वॉच के अंदर कि क्या टाइम है। I wear mine on the under side मैं तो अपनी वॉच अंडर साइड मतलब बाजू के नीचे, कफ के नीचे पहनता हूँ। And therefore I have my wrist twisted और इसी आ, मतलब क्या है अपनी वॉच वो कहाँ पहनता है? नीचे की तरफ कलाई की तरफ पहनता है। तो इसीलिए उसकी जो कलाई है उसको मोड़ कर टाइम देखा जाता है। The buses are also full of conversation not only on public topics ये जो बसेस हैं इनमें ना सिर्फ पब्लिक टॉपिक्स पर बात की जाती है but also on embarrassingly private ones बल्कि बड़े शर्म की बात है कि लोग प्राइवेट मतलब अपने जो व्यक्तिगत टॉपिक्स हैं उन पर भी यहाँ बात करते हैं। और नॉट ओनली बिटवीन एक्वेंटेंसेस और ये जो निजी बातें हैं ये ना सिर्फ परिचितों के बीच में होती हैं एक्वेंटेंसेस यानी जानकार या परिचित but also between people who have never met before बल्कि उन लोगों के बीच में भी होती है जो पहले कभी मिले ही नहीं हैं। Among the former the jokes are loud and hearty और जो पुराने लोग हैं उनके बीच में जो जोक्स होते हैं वो बहुत ही ऊँची बात आवाज़ में किए जाते हैं और बहुत ही दिल से वो एक दूसरे से बात करते हैं। And they are also permissible between total strangers और यही जो जोक है यानी जो मजाक मस्ती है वो अजनबियों के साथ भी परमिशेबल है। One one day a fellow passenger looked at my large sola topi एक दिन एक फेलो पैसेंजर ने, एक सहयात्री ने मेरी बड़ी सी सोला टोपी को देखा। राइटर एक टोपी पहनता था जिसका साइज़ काफ़ी बड़ा था। एंड रिमार्क और इस यात्री ने कमेंट की। क्या कमेंट की? That it was heavier than my whole body कि तुम्हारी टोपी तो तुम्हारी पूरी बॉडी से भी ज़्यादा भारी लग रही है। And when I replied that it was no bigger than the turban he said he hoped I was not offended at his joke और राइटर ने क्या जवाब दिया कि मुझे लगता है मेरी टोपी तुम्हारी पगड़ी से तो ज़्यादा बड़ी या भारी नहीं है। तो उसने कहा कि मैं तो मजाक कर रहा था, तुम्हें बुरा तो नहीं लगा। Another day I even sorry I even had an anxious inquiry about my health और अगले दिन यानी अगली बार जब मैं बस से सफ़र कर रहा था तो किसी ने मेरी हेल्थ के बारे में भी मेरे से पूछा। In the hot season I sometime got an irritation at the back of my neck और गर्मी के मौसम में कभी कभी मुझे मेरी नेक के पीछे इरिटेशन हो जाती थी specially because I wear collar and tie even then और ये आमतौर पर तब हो जाती थी जब मैं कॉलर और टाई पहनता था गर्मियों में। And this makes me jerk my head जिसकी वजह से मैं अपना सिर बार बार हिलाता था। And even perk it like a bird और कई बार मैं इस तरह से झटका मारता था जैसे एक बर्ड होता है। Last summer I had an attack of this पिछली गर्मियों में मुझे इसी तरह की इचिंग या इरिटेशन हो गई। And When travelling in the bus, और जब एक बस से मैं जा रहा था, I suddenly heard the gentleman sitting next to me asking me in English. तभी मैंने एक आदमी जो कि मेरे साथ वाली सीट पर बैठा था, उसने मेरे से इंग्लिश में पूछा, is it habit और is it disease, ये तुम्हारी हैबिट है या बीमारी है? As I was some somewhat surprised by the question and could not at first understand what it was about. और जैसा कि मैं उसके क्वेश्चन पर सरप्राइज्ड हुआ और स्टार्टिंग में मैं नहीं समझ पाया कि किस बारे में पूछ रहा है। ही रिपीटेड द क्वेरी, तो उसने अपना क्वेश्चन रिपीट किया। I ask in my turn, फिर मेरी बारी थी और मैंने कहा what is habit और डिसीज़, किस हैबिट की या बीमारी की बात कर रहे हो। Then the gentleman mimicked me exactly and said, तो जेंटलमैन ने फिर से उसकी नकल की। जैसे मैंने कहा, राइटर ने कहा कि कौन सी बीमारी या कौन सी आदत, तो उसने भी क्या कहा, कौन सी बीमारी कौन सी आदत, ऐसे उसकी नकल करते हुए उसने बोला और कहा this I was bound in common politeness to reply, और उसने कहा ये इशारा करते हुए, तो मैंने बहुत ही पोलाइटली कहा I suppose it is habit, ये तो एक हैबिट है। I thought so too, he rejoined, तो उसने भी कहा मुझे भी ऐसे ही लग रहा था। You have done this too many times, तुमने ये बहुत बार किया है, मतलब बहुत बार अपनी गर्दन हिलाई है। And it was now become a habit, और शायद इस वजह से ये एक हैबिट बन गई है। And habit as you know is second nature, और हैबिट इंसान का सेकेंड नेचर होती है। So it is, so it is, शायद इसीलिए तुम ऐसा करते हो। I said in an embarrassed manner, तो मैंने एम्बेरस्ड आवाज़ में कहा हाँ यही बात है। The passenger help one another about the best way to get, जो पैसेंजर
यात्री थे वो बस को उसके डेस्टिनेशन तक पहुँचाने में भी हेल्प करते थे। अब इन्हें हेल्प क्यों करनी पड़ती थी? Because not infrequently the conductor, क्योंकि जो कंडक्टर था वो इस एरिया से फ्रीक्वेंट नहीं था। Has not clear idea of the topography of Delhi, और इसी वजह से उसे Delhi के जो एरियाज थे उनके बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं थी। And they often give contradictory direction. अब जैसा कि यात्री डायरेक्शन बताते थे तो सभी यात्री क्या करते थे, कॉन्ट्राडिक्टरी डायरेक्शंस देते थे, यानी अलग-अलग डायरेक्शन बताते थे। ईच मेंटेनिंग that, और हर कोई ये मेंटेन करता था, मतलब अपनी बात पर बल देता था कि his is the right one, उसके द्वारा बताई गई जो डायरेक्शन है वो सही है। सो फार, अब इसके बाद राइटर बात करते हैं न्यूज़पेपर रीडिंग की। So far the newspaper reading is concern, और अगर न्यूज़पेपर रीडिंग की बात की जाए तो Delhi की जो बसेस थी उनमें fellow passengers never snatch anybody's paper. Snatch यानी खींचना या छीनना, तो जो फेलो पैसेंजर थे वो कभी भी किसी का न्यूज़ जो न्यूज़पेपर था वो छीनते नहीं थे। But they take the pages he is not reading, लेकिन जिस व्यक्ति के पास न्यूज़पेपर होता था उससे वो पेज ले लेते थे जो वो नहीं पढ़ रहा होता था। In the most
Polite manner और ये सब बहुत ही पोलाइटली कर किया जाता था। And distribute them among themself और न्यूज़पेपर के सभी पेजेस को आपस में बांट लेते थे। These are however scrupulously returned और इन न्यूज़पेपर्स को स्क्रपलेसली यानी कि बहुत ही मॉरली बहुत ही अच्छे ढंग से वापस भी कर दिया जाता था। Books are often tugged at books के ऊपर तो एक तरह एक तरह से झपट्टा मार लिया जाता था। One day a fellow passenger pulled hard the edition of Gita I was holding in my hand. एक दिन एक फेलो पैसेंजर मेरे हाथ से गीता का एक एडिशन, गीता की बुक पढ़ रहा था वो, तो उसको खींचने लगा। And when I did not let it go और जब मैंने उसे ये छीनने नहीं दी, बट ऑब्जेक्टेड और इस पर ऑब्जेक्शन किया। He said angrily उसने बहुत ही गुस्से से कहा, you have got a holy book in your hand हाथ में तो तुमने पवित्र बुक ले रखी है, and you are behaving like this और तुम्हारा बिहेव ऐसा है, I don't want your book मुझे तुम्हारी बुक चाहिए भी नहीं। And he did make a pariah of me और इस तरह से उसने मुझे पहरिया यानी कि अछूत बना दिया, अनटचेबल बना दिया। I have the habit of leaving my seat and waiting at the door of the bus. मेरी एक हैबिट थी कि मैं बस के डोर पर जाकर खड़ा हो जाता था और सीट छोड़ देता था, so as to able to get down as soon as it comes to the stop ताकि जैसे ही बस स्टॉप पर पहुँचे मैं नीचे उतर जाऊँ। Instead of keeping it waiting as most of us do बजाय कि वेट करने के अपनी सीट पर बैठकर, जैसा कि हम सभी करते हैं। But when the other see me doing this और जब दूसरे लोग मुझे ऐसा करते हुए देखते थे, they cry out in anxiety तो वो चिंता करते थे और चिल्लाने लगते थे। Please have patience धैर्य रखो। Some even catch hold of my coat tails or grip the arm to prevent me from moving और कुछ तो मेरी कोट का कोना पकड़ लेते थे या फिर मेरी बाजू पकड़ लेते थे ताकि मैं गिरने से बच जाऊँ। They also help in more exceptional circumstances और वो मेरी और भी ज़्यादा एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में यानी परिस्थितियों में हेल्प करते थे। One day I found that I hold I had only the bad rupee with me और एक दिन मैंने देखा कि मेरे पास एक गंदा सा एक रुपये का नोट था। And the conductor would not take it और कंडक्टर ने इसे लेने से मना कर दिया। In such a situation it is the custom as to appeal to the general will of the passenger और ऐसी स्थिति में जनरल will मतलब यात्रियों से पूछा जाता है कि जो अगर कोई मुझे ये रुपये के बदले दूसरे पैसे देना चाहे तो। As I did not do that a fellow passenger लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया तो एक फेलो पैसेंजर ने क्या किया, snatch the coin from my hand ये जो सिक्का था या रुपया था ये मेरे हाथ से खींच लिया। एंड लुकड एट it और इसकी ओर देखने लगा। एंड सैड और बोला, it is bad ये बहुत बेकार है, बट don't worry लेकिन चिंता मत करो। I am going I am going to exchange it for a good one, मैं इसके बदले तुम्हें एक अच्छा रुपया दे दूंगा। And he took one out a one rupee note, और उसने एक रुपये का नोट निकाला, गेव it to me, मुझे दे दिया। And put my bad rupee in his pocket, और अपना गं, मेरा गंदा सा जो रुपया था वो अपनी पॉकेट में रख लिया। I was so amazed that I could not prevent him, मैं उसको, उससे इतना अमेज्ड था कि मैं इस चीज़ को नहीं छुपा सका। All sort of other incident happen, वो और भी बहुत अलग अलग इंसिडेंट हुए, which make the bus in Delhi a microcosm of our national life, जिसकी वजह से Delhi की जो बसें थी हमारी नेशनल लाइफ का एक हिस्सा बन गई। On one occasion I saw a hysterical young woman trying to commit suicide by jumping out of window. एक दिन मैंने एक हिस्टेरिकल यानी पागल औरत को देखा जो बस की खिड़की से कूदकर सुसाइड करना चाहती थी। And being pulled back by her husband, उसे उसके हस्बैंड के द्वारा अंदर खींच लिया गया। There are quarrels, वहाँ पर झगड़े भी होते थे बसों में। सम टाइम वर्बल, कभी कभी ये झगड़े बोल कर होते थे, मतलब बिना मारपीट के। Some time involving the limbs, और कभी कभी इनमें मारपीट होती थी। Not only between a passenger and another, ये जो झगड़े थे ना सिर्फ एक पैसेंजर से दूसरे पैसेंजर के बीच होते थे, और अ पैसेंजर एंड कंडक्टर, ना सिर्फ कंडक्टर और पैसेंजर के बीच होते थे, but some time between the conductor and driver, कभी कभी ये झगड़े ड्राइवर और कंडक्टर के बीच में भी हो जाते थे। One day the two quarrelled, एक दिन ये दोनों, कौन दोनों, कंडक्टर और ड्राइवर झगड़ने लगे, एंड कम टू ब्लोज, और एक दूसरे को मारने लगे। एंड then.
इस लेसन के टू पेजेस रहते हैं जिन्हें हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे, जो आप कल फोर थर्टी पी एम पर देख सकते हैं।